नमस्कार, बलिया लाइव के डेली पॉडकास्ट हाल समाचार में आपका स्वागत है। बलिया जिले में क्या चल रहा है, सुनिए लेटेस्ट अपडेट हमारे रेजिडेंट एडिटर कृष्णकांत पाठक से।
नमस्कार। 19 अगस्त 1942 का दिन बलियावासियों के लिए गौरव का दिन था। स्वतंत्रता की बलिवेदी पर देश के जिन अमर सपूतों ने अपने जीवन की सभी लालसाओं और उमंगों की होली जलाकर हंसते हंसते अपने प्राणों की आहुति दे दी, वे इतिहास के पन्ने पर भी नहीं बल्कि जनमानस के हृदय में सदैव अमर रहेंगे। बांसडीह रोड रेलवे स्टेशन पर छप्पर और कागजातों को जलाने का काम सेनानियों ने किया। गोविंदपुर के पास रेलवे लाइन का पुल तोड़ दिया गया और रेलवे लाइन उखाड़ दी गई। जनपद के दस थानों पर पुलिस व्यवस्था एकदम निष्क्रिय हो गई। दूरसंचार व्यवस्था को भी क्रांतिकारियों ने ध्वस्त कर दिया। स्थिति नियंत्रण से बाहर होती जा रही थी। 19 अगस्त को बलिया में यह ऐलान किया गया कि आज जेल का फाटक तोड़ा जाएगा और बंदी नेताओं को रिहा किया जाएगा। साथ ही मुख्यालय पर ट्रेजरी ऑफिस को लूट लिया जाएगा। फलस्वरूप जनपद के कोने-कोने से लाखों लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। अंग्रेज कलेक्टर जे निगम काफ़ी हतोत्साहित हुआ और बाद में स्वयं जेल जाकर बंदी नेताओं को फाटक खुलवाकर रिहा कर दिया। लोगों को शांत करने के लिए शेरे बलिया चित्तू पांडे आगे आए और समझा बुझाकर भीड़ को उन्होंने टाउन हॉल भेज दिया। टाउन हॉल में क्रांतिकारियों ने बैठक की, जिसे आज भी क्रांति मैदान के रूप में जाना जाता है। इधर नेताओं और अंग्रेज कलेक्टर समेत अन्य अधिकारियों से वार्ता होने लगी। वार्ता के दौरान ही चित्तू पांडे को यह उत्तरदायित्व दिया गया कि आज पंचायती स्वराज सरकार की स्थापना कर लें और गांव-गांव में पंचायत गठित कर लें। इस प्रकार बलिया जनपद 19 अगस्त 1942 को ही स्वतंत्र हो गया, लेकिन आज़ादी का झंडा 20 अगस्त को सुबह ही कलेक्ट्रेट भवन पर फहराया गया।
उसी की याद में बलिया जनपद में प्रत्येक वर्ष 19 अगस्त को जिला कारागार सेनानियों एवं युवाओं की भारी भीड़ इकट्ठी होती है। इसमें प्रशासनिक अधिकारी और पुलिस प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद रहते हैं। जिला कारागार के मुख्य द्वार से सभी सेनानी बैंड बाजे जुलूस के साथ जेल परिसर में स्थित राजकुमार बाग के प्रतिमा पर माल्यार्पण करने के बाद आगे के लिए प्रस्थान करते हैं। वे कुंवर सिंह चौराहे पर जाकर कुंवर सिंह की विशाल प्रतिमा पर माल्यार्पण करने के बाद नगर क्षेत्र में स्थित रामदहिन ओझा, मुरली मनोहर लाल, चित्तू पांडे, शहीद पार्क चौक में महात्मा गांधी, नया चौक जालपनीगंज में चंद्रशेखर आज़ाद, कदम चौराहा पर स्थित मंगल पांडे सहित अन्य सेनानियों को माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया जाता है। 19 अगस्त 1942 को चित्तू पांडे ने जनपद में रचनात्मक कार्यों की नींव डाली। यही कारण है कि चित्तू पांडे की वीरता से भिज्ञ होने के बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने बलिया का शेर शब्द से उन्हें सम्मानित किया था। आज भी बलियावासी बलिया के प्रथम कलेक्टर के रूप में चित्तू पांडे को ही जानते हैं। जनपद के आज़ाद होने के बाद भी क्रूर अंग्रेज सिपाहियों ने ग्रामीण इलाकों में अपना आतंक जारी रखा और देखते देखते सुखपुरा, चरौआ तथा बांसडीह समेत अन्य जगहों पर सिपाहियों ने कई लोगों की जान लेने के बाद दर्जनों मकान में आग लगा दी। इस घटना के बाद अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ लोगों में आक्रोश और बढ़ता जा रहा था। सेनानी प्रशासनिक व्यवस्था को पंग करने में लगे हुए थे। उनका लक्ष्य था कि रेलवे लाइन उखाड़ दी जाए, जिससे अंग्रेज सिपाही बलिया मुख्यालय न पहुंच सके। संपर्क को भंग करने के लिए जितने दूरसंचार के तार थे सबको तोड़ दिया गया और उन्हें ध्वस्त कर दिया गया। इसका परिणाम रहा कि बलिया से अंग्रेजी हुकूमत का संचार व्यवस्था भंग हो गई और बलिया पहुंचने में उन्हें तीन दिन का समय लगा। जय हिंद।